हेलो डियर वंस, कैसे हैं आप लोग? आज इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। Class 10 की poem the village song composed by Sarojini Naidu. आइए हम सीधे एक्सप्लेनेशन पर आते हैं। Honey child honey child whither are you going, would you cast your jewels all to the breezes blowing. यहाँ पर एक मदर अपनी बेटी को रियल वर्ल्ड के बारे में या मटेरियलिज्म के बारे में बता रही है, उस बच्ची को जो नेचर के प्रति बहुत ही you know impressed है उससे और प्रकृति की बहुत ज़्यादा वो प्रेमी है। क्या कह रही है बड़े प्यार से, हनी चाइल्ड हनी चाइल्ड, प्यार से बच्ची को हनी चाइल्ड उसने कहा है। जैसे हम लोग, अ, बच्चों को प्यार से बेबी, बाबू, सोना, मुन्नू, गोलू, गुड़िया, ये सब कहते हैं ना, ऐसे कह रही है। और वो पूछ रही है तुम बिटिया कहाँ जा रही हो या किधर जाना चाह रही हो? क्या तुम अपने खूबसूरत जो ज्वेलरीज हैं, जो तुम्हारे पास बढ़िया अच्छे से गहने हैं, क्या तुम बाहर बहती हवा में फेंक दोगी या हवा को दे दोगी? ठीक है, या would you leave the mother who on golden grain has fed you, या वो बच्ची जो प्रकृति की दुहाई देती है, प्रकृति के पास जाना चाहती है, नीले आसमान को देखना चाहती है, बादलों को देखना चाहती है, बाहर उड़ती चिड़ियों में अपना वक्त बिताना चाहती है, वो उसे समझाना चाहती है, क्या तुम अपनी माँ को भूल गई हो, उस माँ को जिसने तुम्हें गोल्डन ग्रेन, कितने अच्छे अच्छे भोजन कराए हैं, खाने खिलाए हैं, और उन्हें एक, एक दो एक मेटाफोरिकल यूज करा है, गोल्डन ग्रेन, सोने चांदी के, अ, you know के निवाले खिलाए हैं या दाने खिलाए हैं। तो यहाँ पर गोल्डन का मतलब यहाँ पे सोने से नहीं है, उनकी वैल्यू है, उनकी प्रीशियसनेस है कि माँ के हाथ के निवाले उतने ही कीमती हैं जितने कि सोने चांदी के टुकड़े, या शायद उससे भी कहीं ज़्यादा। फिर वो कहती है would you grieve the lover who is riding forth to wed you. फिर एक लास्ट ट्रम्प कार्ड खेलती है वो, जैसे मैंने कहीं अंदाज़ा लगाया है, एक्सपीरियंस किया है कि जो बच्चियाँ होती हैं उन्हें छोटे से ही शादी का बड़ा चाव होता है। इसमें कोई you know एक, एक तरह का कोई कमेंट नहीं है, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है। तो उन्हें अच्छा लगता है कि खेल खेल में गुड्डे गुड़ियों की शादियाँ पहले के बच्चे करते थे। तो वो एक तरह का वो कहती क्या तुम्हें, अ, क्या तुम अपने उस दूल्हे को भी दुख देना चाहती हो जो तुम्हारे लिए, अ, घोड़े पर सवार आ रहा है। एक परसेप्शन रहता है कि बच्चियाँ ख्वाब देखती हैं छोटे से ही कि एक राजकुमार सफ़ेद घोड़े पर सवार आएगा, हाथों में तलवार लेके, सर पर पगड़ी बांधकर और बिटिया को ब्याह लेके जाएगा। तो वो, वो भी एक, एक उससे एक लालच देती है कि क्या तुम अपने होने वाले दूल्हे का भी दिल तोड़ोगी, या क्यों तुम इस दुनिया को छोड़कर जाना चाहती हो जो दुनिया कितनी खूबसूरत है और जो दुनिया सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी है। तो ये पहला स्टैंजा इस तरीके से हम एक्सप्लेन करेंगे और हमने समझा होगा। ठीक है, अब सेकंड स्टैंजा हम पढ़ेंगे।
अब इस सेकेंड स्टेंजा को हम एक्सप्लेन करेंगे कि what the reply of the daughter to her loving mother. क्या कह रही है बेटी? Mother mine to the wild forest I am going. हे माँ, हे मम्मी, मैं बाहर जा रही हूँ फॉरेस्ट में, उस फॉरेस्ट में जो जंगली है, जो मुझे पुकार रहा है, जो मुझे एक अपील करता है, मुझे पसंद है। Where upon the champa boughs the champa buds are blowing, जहाँ पर शाखाओं में चंपा के फूलों में, अ, फूल खिले हुए हैं, चंपा के पेड़ों पर, चंपा की शाखाओं में चंपा के फूल खिले हुए हैं, बर्ड्स हैं, कलियाँ खिल रही हैं। To the koel haunted river easels, और जो नदी है वहाँ जो, अ, उस जंगल के पास जब वहाँ पर कोयल कूकती है तो आवाज़ गूंजती है, एक हॉन्टेड जैसा लगता है, कुछ डर सा भी लगता है और एक, एक तरह से थ्रिल है, एक्साइटमेंट भी है। हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि बच्ची बाहर के नेचुरल एक फिनोमिनन से, नेचुरल एटमॉस्फेयर से बहुत ज़्यादा यू नो एक्साइटेड है, उसे अच्छा लगता है, चाहे वो खूबसूरत नदियाँ हों, पहाड़ हों, पानी हो, नदियाँ हों, या चंपा चमेली के फूल हों, कोयल की आवाज़ हो। Where lotus lilies glisten the voice of the fairy folk are calling me. दूसरा एक और अच्छी चीज़ देखती है, वहाँ पर लोटस के फ्लावर्स हैं, लिलीज हैं, जो उसे बहुत भाते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। तो इन सुंदर वस्तुओं के लिए बाहर जाना चाहती है। और उसके अलावा एक उसका इमेजिनेशन फैंटेसी वर्ल्ड में बच्चा जीता है, तो वो कह रही है कि वहाँ फेरीज मुझे बुला रही हैं, रात में परियाँ मुझे बुलाती हैं, परियों के झुंड हैं जो गीत गाते हैं और वो परियाँ मुझे बुलाती हैं। ये भी मैंने कहीं एक, एक एक्सपीरियंस से ऐसा देखा है कि बच्चों को, अ, कहानियाँ बहुत पसंद होती हैं, बेटियों को हमारी परियों की कहानी शुरू से पसंद होती हैं कि परियां गा रही हैं, वो इमेजिन भी करती हैं एक तरह से खुद को, अपने आप को फेरीज की तरह, और सच में वो फेरीज होती भी तो हैं। तो वो परियां, वो नन्ही सी परी बाहर की परियों को जो फैंटेसी वर्ल्ड से हैं, इमेजिनेशन से हैं, वो उन्हें पुकार रही हैं। या मैं ऐसे कहना और अच्छा मुझे लगेगा कि बाहर की परियां अपनी परियों की शहजादी को पुकार रही है, हमारी बेटी को पुकार रही है, आपको पुकार रही है। और वो कहती है कि ओ लिसन मम्मी सुनो, दे आर कॉलिंग मी। बाहर की सुंदर वस्तुएं, बाहर की सुंदर चीज़ें मुझे बुलाती हैं, मुझे यहाँ की चीज़ें नहीं भाती हैं, मुझे जो रियल वर्ल्ड है, जो तुम्हें अच्छा लगता है, जो तुम मुझे, अ, प्रेजेंट करना चाहती हो, मुझे वो अच्छा नहीं लगता। मुझे उस फैंटेसी वर्ल्ड में, वो मेरे ड्रीम वर्ल्ड में रहना चाहता, चाहती हूँ। So I have to be there, I must be there as the queen of my dream land, the fairy of that fairy land. So this is the you know explanation of this very very beautiful and interesting stanza. Okay, अब हम अगले स्टेंजा को भी एक्सप्लेन करेंगे।